नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel के। बच्चों आज हम एनसीईआरटी एक्सरसाइज का जो class 12 का chemistry का सेकंड चैप्टर है सॉल्यूशन विलयन का, उसी का क्वेश्चन 2.12 हल करने वाले हैं। ठीक है, देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, हेनरी का नियम तथा इसके कुछ महत्वपूर्ण अनुप्रयोग लिखिए। ऑलरेडी हम लोगों ने जब थ्योरी क्लास पढ़ा था उसमें डिस्कशन कर चुके हैं, फिर भी ये क्वेश्चन दिया हुआ है, थोड़ा सा समझ लेते हैं। ठीक है, देखिए हेनरी का नियम क्या होता है, सबसे पहले इसकी व्याख्या कर लेते हैं। यानी सर्वप्रथम गैस की विलायक में विलेयता तथा दाब के मध्य मात्रात्मक संबंध हेनरी ने दिया था, इसे हेनरी का नियम कहते हैं। इसके अनुसार स्थिर ताप पर विलायक के प्रति एकांक आयतन में घुला गैस का द्रव्यमान विलयन के साथ साम्यावस्था में गैस के दाब के समानुपाती होता है। हेनरी के नियम को दूसरे प्रकार में इस प्रकार व्यक्त किया जा सकता है, जैसे किसी गैस का वाष्प अवस्था में आंशिक दाब पार्शियल प्रेशर P उस विलयन में गैस के मोल अंश को X से निरूपित करते हैं, के समानुपाती होता है। मैथमेटिकली प्रेजेंटेशन करें तो देखिए किसी गैस का वाष्प अवस्था में आंशिक प्रेशर कितना हुआ, P is proportional to X हो गया। ठीक है, अब जब इस अनुक्रमानुपाती के चिन्ह को हटाते हैं तो कोई ना कोई स्थिरांक लेते हैं, तो यहाँ पे KH लिया यानी हेनरी कांस्टेंट, हेनरी स्थिरांक कहते हैं, यानी P बराबर KH into X। P क्या है, आंशिक दाब है, KH क्या है, हेनरी स्थिरांक है, और X क्या है बच्चों, मोल अंश है। यानी किसी भी गैस का जो वाष्प यानी वेपर फेज में जो आपका पार्शियल प्रेशर होता है उस विलयन में उपस्थित मोल अंश के समानुपाती होता है, यही आपका मोटा मोटी हेनरी का नियम कहता है। ठीक है, अब उसके आगे पूछा था कुछ महत्वपूर्ण अनुप्रयोग बताइए, तो देखिए हेनरी के नियम के बहुत सारे अनुप्रयोग हैं, परंतु कुछ इंपॉर्टेंट इस प्रकार है। पहला है जैसे देखिए सोडा जल एवं शीतल पेयों में, सोडा जल देखा होगा आपने या कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह जो पीते हैं तो उसमें क्या होता है, CO2 gas को हाईली कंप्रेस्ड करके बंद किया जाता है। गैसों की द्रव में विलेयता का ही ये उदाहरण है। जैसे देखिए सोडा जल एवं शीतल पेयों में CO2 की विलेयता बढ़ाने के लिए बोतल को अधिक दाब पर बंद किया जाता है। ये हमारा नॉर्मल आप जनरल एग्जाम्पल दे सकते हैं, जो कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह पीते हैं तो जब खोलते हैं तो देखते हैं गैस जैसा निकलता है फवारा, तो वही कह रहा है कि सोडा जल एवं ड्रिंकिंग बॉटल्स में CO2 की विलेयता को बढ़ाने के लिए बोतल को अधिक दाब पर बंद किया जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार ये इनके अनुप्रयोग हैं। और भी बहुत सारे अनुप्रयोग हैं। जैसे दूसरा अनुप्रयोग देखें तो क्या होगा, देखिए गहरे समुद्र में श्वास लेते हुए गोताखोरों को अधिक दाब पर गैसों की अधिक घुलनशीलता का सामना करना पड़ सकता है। जो गोताखोर जाते हैं ना समुद्र में, इनमें भी आपका हेनरी का नियम का ये सबसे अच्छा उदाहरण है, ठीक है। आइए इसको समझते हैं डिटेल में। जो आपका दूसरा अनुप्रयोग है कि गहरे समुद्र में श्वास लेते हुए गोताखोरों को अधिक दाब पर गैसों को अधिक घुलनशीलता का सामना करना पड़ सकता है, ठीक है। तो दूसरा देख रहे थे, जो गोताखोर गहरे समुद्र में गोताखोर जब जाते हैं तो क्या होता है, अधिक बाहरी दाब के कारण श्वास के साथ ली गई वायुमंडलीय गैसों की विलेयता रुधिर यानी ब्लड, रुधिर में अधिक हो जाती है। जब गोताखोर सतह की ओर जाते हैं तो बाहरी दाब धीरे धीरे कम होने लगता है। इसके कारण घुली हुई गैसें बाहर निकलने लगती हैं। इससे रुधिर में नाइट्रोजन के बुलबुले बन जाते हैं, ठीक है। यह कोशिकाओं में अवरोध उत्पन्न कर देता है और एक चिकित्सीय अवस्था उत्पन्न कर देता है जिसे बेंड्स कहते हैं, ठीक है। यह अत्यधिक पीड़ादायक एवं जानलेवा होता है। बेंड्स से तथा नाइट्रोजन की रुधिर में अधिक मात्रा के जहरीले प्रभाव से बचने के लिए गोताखोरों द्वारा श्वास लेने के लिए उपयोग किए जाने वाले टैंकों में हीलियम मिलाकर तनु की गई वायु को भरा जाता है, मतलब डाइल्यूट किया जाता है, ठीक है, हीलियम गैस को। और क्या होता है, इस वायु का कंपोजिशन इस प्रकार होता है, हीलियम 11.7% होता है, नाइट्रोजन 56.2% और ऑक्सीजन 32.1% होता है, ठीक है। तीसरा अनुप्रयोग क्या है कि अधिक ऊंचाई वाली जगहों पर, ज्यादा हाइट वाली ऊंचाई वाली जगहों पर जब जाते हैं तो ऑक्सीजन का आंशिक दाब सतही स्थानों से कम होता है। जो जमीन पे रहते हैं वहां पे ऑक्सीजन की मात्रा ज्यादा होती है, लेकिन यदि अधिक ऊंचाई पर चले जाते हैं तो सतही स्थानों की तुलना में ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाती है, ठीक है। अतः इन जगहों पर रहने वाले लोगों एवं आरोहकों के ब्लड और कोशिकाओं सेल्स में ऑक्सीजन की सांद्रता निम्न हो जाती है, बहुत कम हो जाती है। इसके कारण आरोहक कमजोर हो जाते हैं और स्पष्टतया सोच नहीं पाते हैं, सोचने की बुद्धि खत्म हो जाती है, कम हो जाती है। इन लक्षणों को एनोक्सिया कहते हैं, ठीक है। तो ये सब तीन चार जो महत्वपूर्ण है जो हेनरी के नियम के अनुप्रयोग हैं, ठीक है। मिलता है फिर नेक्स्ट वीडियो में एक नए प्रश्नों के साथ। नमस्कार।